हेलो गाइस आज हम बनाने वाले हैं साधा ब्रेड पकोड़ा गाइस आज हम ब्रेड पकोड़े में आलू नहीं डालेंगे तो साधा ही मैंने ब्रेड ले लिये हैं और थोड़ा सा इसमें कला नमक लगा लिया है और हम इसके बनाने वाले हैं आज ब्रेड पकोड़ा तो चलि चाहिए पाउडर एक छोड़ा चमच नमक और थोड़ा साइच अधर नमक डाल देती हूं आदा चोड़ा चमच घरम चाला यादा चोड़ा चमच चाड मिसाला दो तिन कटी हुई बारीग हरीमिच और यह थोड़ा सा धनिया अमें इस मिश्रन को अच्छे से मिक्स कर ले रह असक्क करते हैं इसलिए तो यह जप्रोंता जैस करते हैं आगा नहीं अच्छा टेस्ट करें था करणा घरन कराना क्याँ अगर्च विatteव के अगर्च पर पीढ़र हैं तो पके आपको विए थोड़ा थोड़ा सा पाने डाल के इसका गोलतीयार कर लेंगिए उना प्रियट के according आपको भी ऐसे ही थोड़ा थोड़ा पारे डाल के गोल तियार करना है अलब मिश्रन बनाना है तो चली मैं जल्दी जल्दी से इसका गोल तियार कर लेती हूं फिर बनाएंगे आम इसके ब्रेट पकवाड़ा और हाँ गाइस एक बात तो मैं आपसे कहना भूली गई गाइस आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन घंटी को प्रेस जरूर कर देना जिससे कि मैं जो जो वीडियो डालूंगी न उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाएगा जिससे आप मे मैं आपके लिए इतना मैनत कर रही हूँ वीडियो बनाती हूँ तो आपको भी थोड़ा बहुत सपोर्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए तो गाइस प्लीज आप मेरे को सपोर्ट करिए जिससे कि मैं और भी अच्छे अच्छे वीडियो लाऊंगी आपके लिए और अ मेरे सौर्ट वीडियो भी देख सकते हैं यह हो गया हमारा घोलते यार अब हम सेखते हैं ब्रेड पकोड़ा हमारा हो गया है ओल गरम गाइस अम में इसमें सारे ब्रेड भिगो कर डाल देती हूं और हां गाइस मैं ब्रेड मीडियम आज पर सेक रही हूं जल्दी जल्दी से स आरे बिरेट सेख लेती हूं गाइस आरे बिरेट सेख लेती हूं गाइस गाइस हमारी बिरेट पकोडा सिकर रेडी हो गए हैं चलिए तो मैं अब इनको प्लेट में निकाल लेती हूं बाकी के हमारे बिरेट बचे हैं उन्हें भी मैं जदी अल्दी से सेख लेती हूं और गाइस हमारी सारे बिरेट सेख कर रेडी हो चके हैं चलिए तो मैं इन्हेवी निकाल लेती हूं यह हमारे प्रेट बन के तियार है गाइस दे सकते हैं आप